हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको मालूम है कि हम आईपीएल के हर मैच से पहले उससे जुड़े कुछ रिकॉर्ड्स आपके बीच लाते हैं, चाहे वह PITCH REPORT हो, चाहे HEAD-TO-HEADrecords हो, चाहे टीमों के वर्तमान में खेले गए मैचों के रिकॉर्ड्स के बारे में हो। यह रिकॉर्ड्स आपको मदद करती है आपको एक परफेक्ट fantasy Playing 11 बनाने के लिए। चूंकि हम आपको एक टीम नहीं देते हैं, हम आपको वह सारी चीज़ें मुहैया करा देते हैं जिसकी मदद से आप खुद से एक अच्छी टीम बना सकें। हम आपको बताते चले कि आजकल जो लोग यूट्यूब पर टीम देते हैं ये कहीं से जस्टिफाई नहीं करता है, क्योंकि एक टीम हर कोई लगाए ये बड़ा ही बेतुका साउंड करता है। इसीलिए हम आपको हर वह चीज़ें बताते हैं, खास करके वैसे टॉप प्लेयर्स के बारे में भी बताते हैं, ताकि आप खुद से एक अच्छी टीम बना सकें। तो चलिए बिना देरी किए टॉपिक पर ही आ जाते हैं और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आईपीएल के 19वें मुकाबले को लेकर के, जो कि होने वाला है RAJASTHAN ROYALS और आरसीबी के बीच में। यह मुकाबला राजस्थान के होम ग्राउंड सवाई मानसिंह स्टेडियम में होने वाला है। यहाँ इससे पहले भी IPL 2024 में कुछ मुकाबले हो चुके हैं, इस के बारे में भी हम बात करेंगे। लेकिन चलिए इससे पहले जान लेते हैं सवाई मानसिंह स्टेडियम के PITCH REPORT के बारे में। बता दें कि यह स्टेडियम बॉलिंग फ्रेंडली होने वाला है, साथ ही साथ यह स्पिन और पेस दोनों को मदद करेगा। इसके अलावा हम आपको बता दें कि इस स्टेडियम में अब तक आईपीएल जो खेले जा चुके हैं, सिर्फ दो ही टीमों ने 200 से ज़्यादा का स्कोर बनाया है। तो आप यहाँ जो एवरेज स्कोर देख सकते हैं वो बड़ा स्कोर नहीं होने वाला है। और कोई भी टीम अगर पहले बल्लेबाजी करती है और 200 के आसपास का स्कोर बना लेती है तो उसके लिए वो बड़ा सेफ हो जाता है। लेकिन फिर भी जो टीमें अगर टॉस जीतेगी ज़्यादा प्रीफर करेगी कि वह सबसे पहले बॉल करे, यानी कि चेज करने की कोशिश करेगी, क्योंकि चेज करना यहाँ पे थोड़ा आसान हो जाता है पहले बल्लेबाजी करने की तुलना पे। चलिए बिना देरी किए अब इस स्टेडियम के पिच रिपोर्ट्स के बारे में हम जान लेते हैं। तो बता दें कि इस स्टेडियम में अब तक 6 मुकाबले खेले जा चुके हैं, जहां बैटिंग फर्स्ट करते हुए 4 मुकाबले जीते गए, वहीं बैटिंग सेकंड करते हुए 2 मुकाबले जीते गए। इसके अलावा हाईएस्ट टोटल इस स्टेडियम पर रहा है 214 रन का 2 विकेट के नुकसान पर, यह RAJASTHAN ROYALS ने बनाया था। वहीं लोवेस्ट टोटल 118 रन का रहा है 10 विकेट के नुकसान पर, जो कि gujarat titans के नाम रहा। वहीं हाईएस्ट चेज जो है तो इस स्टेडियम में किया गया है 214 रन का। वहीं लोवेस्ट डिफेंडेड यानी कि 154 रन जो कि लखनऊ ने डिफेंड किया था इस स्टेडियम में। फर्स्ट इनिंग स्कोर इस स्टेडियम का निकल कर आता है 175 रन का। वहीं सेकेंड इनिंग स्कोर इस स्टेडियम का 147 रन का निकल कर आता है। चलिए अब हम आगे जानेंगे दोनों टीमों के HEAD-TO-HEADrecords के बारे में। इसके अलावा हम जानेंगे दोनों टीमों के हाल के प्रदर्शन के बारे में। लेकिन इससे पहले जान लेते हैं दोनों टीमों के प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में। शुरुआत RAJASTHAN ROYALS से करते हैं। बता दें कि इसके प्लेइंग 11 में शामिल रह सकते हैं Sanju Samson, Dhruv Jurel, Yashasvi Jaiswal, Jos Buttler, Shimron Hetmyer, Riyan Parag, Ravichandran Ashwin, Trent Boult, Avesh Khan, Nandre Burger और yuzivendra chahal. ये खिलाड़ी, अ, RAJASTHAN ROYALS के प्लेइंग 11 में शामिल रह सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें आरसीबी की एक प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में तो बता दें कि इसमें शामिल रह सकते हैं Faf du Plessis, Virat Kohli, Rajat Patidar, Glenn Maxwell, Anuj Rawat, Dinesh Karthik, Mayank Dagar, Cameron Green, Mohammed Siraj, Yash Dayal और रिस टोपले। खैर, टीम को लेकर के या किसी भी तरह का कोई अपडेट हो, हम सीधे तौर पर टेलीग्राम पर देने का काम करते हैं। टेलीग्राम का लिंक हमारे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन पर मौजूद है, आप वहां से जाकर हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। अब चलिए जान लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में। तो आपको बता दें कि दोनों टीमों ने आईपीएल के इतिहास में अब तक तीस मुकाबले खेले हैं, जिसमें राजस्थान ने बारह जीते हैं, वहीं आरसीबी ने पंद्रह जीते हैं, यानी कि थोड़ा सा आरसीबी की तरफ ज़्यादा झुकाव है। इसके अलावा तीन मुकाबले ऐसे रहे हैं जो कि बेनतीजा रहे हैं। वहीं बैटिंग फर्स्ट करते हुए राजस्थान ने पाँच मुकाबले जीते हैं और आरसीबी ने दो मुकाबले जीते हैं। अगर हाईएस्ट टोटल की बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि राजस्थान ने आरसीबी के खिलाफ दो सौ सत्रह रन का हाईएस्ट टोटल बनाया है। वहीं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने राजस्थान के खिलाफ दो सौ का हाईएस्ट टोटल बनाया है। लोवेस्ट टोटल अंठावन रन है राजस्थान का आरसीबी के खिलाफ, वहीं आरसीबी का राजस्थान के खिलाफ सत्तर रन का है। बता दें कि राजस्थान की तरफ से संजू सैमसन ने आरसीबी के खिलाफ सबसे ज़्यादा रन तीन सौ सत्तावन रन बनाए हैं। वहीं दूसरी ओर virat kohli ने राजस्थान के खिलाफ आरसीबी की तरफ से खेलते हुए छह सौ रन बनाए हैं। इसके अलावा सबसे ज़्यादा विकेट लेने का कारनामा RAJASTHAN ROYALS की तरफ से आरसीबी के खिलाफ एस गोपाल ने लिया है, जो कि चौदह विकेट लिए हैं। वहीं आरसीबी की तरफ से yuzivendra chahal ने राजस्थान के खिलाफ सबसे ज़्यादा अठारह विकेट लिए हैं। yuzivendra chahal चूंकि तभी आरसीबी का हिस्सा थे, इसीलिए उन्होंने राजस्थान के खिलाफ आरसीबी की तरफ से खेलते हुए अठारह विकेट चटकाए हैं। हालांकि अब वह राजस्थान का हिस्सा है। तो दोस्तों ये थी आईपीएल इतिहास के अब तक के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में। लेकिन चूंकि हेड टू हेड रिकॉर्ड्स हम बताते हैं तो आईपीएल के इतिहास में अब तक एक दूसरे टीम के खिलाफ खेले गए मुकाबले को लेकर बताती हैं, इस हिसाब से डेटा काफी पुराना हो जाता है। ऐसे में चलिए हम आपको बताते हैं दोनों टीमों के IPL 2024 के स्टैट्स के बारे में। शुरुआत RAJASTHAN ROYALS से ही कर लेते हैं। बता दें कि RAJASTHAN ROYALS ने IPL 2024 में अब तक तीन मुकाबले खेले हैं और मजे की बात है कि तीनों मुकाबले इस टीम ने जीते हैं। वहीं टॉप रन स्कोरर इस टीम के लिए रियान पराग रहे हैं, जिन्होंने अब तक इस टीम के लिए यानी कि IPL 2024 में इस टीम के लिए एक सौ इक्यासी रन बनाए हैं। वहीं top wicket taker Yuzvendra Chahal हैं, जिन्होंने इस टीम के लिए अब तक यानी कि IPL 2024 में छह विकेट चटकाए हैं। हाईएस्ट स्कोर इस टीम का एक सौ तिरानवे रन का रहा है चार विकेट के नुकसान पर, जो कि लखनऊ के खिलाफ आया था। वहीं लोवेस्ट स्कोर एक सौ सत्ताईस रन का रहा है चार विकेट के नुकसान पर, जो कि मुंबई के खिलाफ आया था। बता दें कि एक सौ सत्ताईस रन भी इस टीम ने डिफेंड कर लिया था। अब चलिए जान लेते हैं आरसीबी के रिसेंट रिकॉर्ड्स के बारे में। रिसेंट रिकॉर्ड्स नहीं, IPL 2024 के स्टैट्स के बारे में। तो बता दें कि आरसीबी ने अब तक यानी कि IPL 2024 में अब तक चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें महज एक ही में जीत और तीन में हार का सामना करना पड़ा है। अगर आरसीबी के लिए सबसे ज्यादा रन स्कोरर की बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि ये virat kohli हैं, जिन्होंने आरसीबी के लिए खेले गए 2024 के चार मुकाबले में दो सौ तीन रन बनाए हैं। वहीं टॉप विकेट टेकर में ग्लेन मैक्सवेल हैं, जिन्होंने IPL 2024 में आरसीबी के लिए अब तक चार विकेट चटकाए हैं। अगर हाईएस्ट स्कोर इस टीम की बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि एक सौ रन का छह विकेट के नुकसान पर है, जो कि kkr के खिलाफ आया था। वहीं इस साल का इस टीम का लोवेस्ट स्कोर अगर बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि यह एक सौ तिरपन रन का है दस विकेट के नुकसान पर, जो कि लखनऊ के खिलाफ आया था। तो दोस्तों यह थी दोनों टीमों के कुछ रिकॉर्ड्स के बारे में, साथ ही जहां यह मुकाबला खेला जाना है उसके PITCH REPORT, साथ ही स्टेडियम के कुछ रिकॉर्ड्स के बारे में, ताकि यह जान करके आप एक अच्छी Fantasy Playing 11 बना सकें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।